Hello all gorgeous, I hope कि you all are good. So guys, अभी जल्दी में आ रहा है रक्षाबंधन और मैंने क्रिएट किया ये बहुत ही सिंपल सा ब्यूटीफुल सा लुक। सो, अगर आपको ये पसंद आए तो please stay tune. And guys, मैंने इस makeup लुक को क्रिएट करने के लिए बहुत ही सिंपल एंड अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स का यूज़ किया है जो कि ऑल नाइका पे अवेलेबल हैं। तो आप इसमें से कोई भी प्रोडक्ट अगर चाहते हैं तो बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए देखते हैं कि ये सिंपल सा लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है। एंड अगर आज आप मेरे चैनल पे न्यू हैं या आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को मेक श्योर कि आपने अब तक सब्सक्राइब कर लिया हो। गाइस, जब भी makeup करना हो मेक श्योर कि आपका चेहरा सी टी एम हो, मीन्स क्लीनिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग। उसके बाद गाइस मैं यहाँ पे ले रही हूँ लैक्मे का पोर फिक्सर प्राइमर। इसको मैं अपने पूरे चेहरे पे डॉट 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 करके लगा रही हूँ। और आप जब भी कोई makeup कर रहे हो याद रखिए कि makeup का जो बेस होता है वो आपके स्किन और आपके गर्दन पे इक्वल होना चाहिए। सो मैं सारे प्रोडक्ट को अपने गर्दन पे भी अप्लाई करूँगी ताकि एक इवन लुक आए। गाइस, जितने भी प्रोडक्ट मैंने यूज़ किए हैं उन सभी की डिस्क्रिप्शन में बाय लिंक है, तो प्लीज़ बाय लिंक ज़रूर चेक कर लीजिएगा। गाइस, मैं यहाँ पे प्राइमर को अच्छे से लगा लूँगी और उसके बाद मैं उसको सेट होने के लिए दो मिनट तक छोड़ दूँगी। फिर मैं अपनी आईब्रो फिल करूँगी। मैंने यहाँ पे इस पुली से अपने आईब्रोज़ को ब्रश कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे बोपेमेट ले रही हूँ। ये लॉरियल पेरिस का बोपेमेट है। ये बहुत ही नेचुरल वे में आपकी आईब्रो को फिल करता है। गाइस, जितने भी प्रोडक्ट हैं इनमें से कोई भी प्रोडक्ट आप आराम से डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके अपने लिए बाय कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एल ए गर्ल का कंसीलर। ये बहुत ही अच्छा कंसीलर है, बहुत ही शार्प कहते हैं, आपकी आईब्रोज़ को एक लुक दे देता है। साथ ही साथ इससे आप करेक्शन भी कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है फाउंडेशन और एक मैंने beauty ब्लेंडर लिया है। यहाँ पे मैंने फिटबी का फाउंडेशन यूज़ किया है, आप कोई भी अपना फेवरेट फाउंडेशन यूज़ कर सकते हैं। पूरे फाउंडेशन को मैंने अपने चेहरे और अपने गर्दन पे बहुत ही अच्छे से डॉट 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 करके लगाया है। गाइस, जब मैं जब भी मैं फाउंडेशन लगाती हूँ तो मैं जब डॉट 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 कर लेती हूँ उसके बाद मैं इस तरह से अपने फिंगर से भी अप्लाई करती हूँ। इससे होता क्या है, आपका जो प्रोडक्ट होता है वो आपकी beauty ब्लेंडर पे बहुत ज़्यादा नहीं जाता, इससे कम प्रोडक्ट में आपका पूरा कवरेज भी हो जाता है।
तो यहाँ पे मैं बहुत अच्छे से अपने फाउंडेशन को लगा लूँगी और उसके बाद मैं हाथ के बाद अपना ब्लेंडिंग ब्रश या कहते हैं beauty ब्लेंडर लेके उसको बहुत अच्छे से ब्लेंड करूँगी। Now guys हमारा ब्लेंडिंग का प्रोसेस बहुत अच्छे से कंप्लीट हो गया है। एक बात याद रखिएगा, makeup का जो की फीचर होता है वो होता है ब्लेंडिंग। तो आप अपने चेहरे पे कुछ भी लगाएं उसकी ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से किया कीजिए। नेक्स्ट मैंने लिया है मेबलिन का एज रिवाइंड, ये रिकमेंडेड प्रोडक्ट है, आप चाहें तो अपने लिए इसको बाय कर सकते हैं। इससे मैं बहुत अच्छे से अपने आई एरिया को कंसील कर लूँगी। जो भी चीज़ें बची होंगी वो मैं beauty ब्लेंडर से यहाँ पे ब्लेंड कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं शुरू करूँगी अपनी कॉन्टोरिंग। कॉन्टोरिंग मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, बट मेरे चेहरे को कॉन्टोरिंग रिक्वायर्ड है क्योंकि मेरा चेहरा बहुत ही ज़्यादा चौड़ा है। तो मैं यहाँ पे वेट एंड वाइल्ड का कंटोर पैलेट ले रही हूँ और एक कॉन्टोरिंग ब्रश से मैं बहुत अच्छे से अपने चेहरे को कॉन्टोर कर रही हूँ। गाइज़ इससे आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा शार्प लगने लगता है। तो कॉन्टोरिंग बहुत ही अच्छे से किया कीजिए, ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से किया कीजिए, नहीं तो कॉन्टोरिंग आपकी दिखती है। सो मैं यहाँ पे बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ स्टिक का लूज ट्रांस ट्रांसलूसेंट पाउडर और मैं बहुत अच्छे से जो भी चीज़ें हैं सबको बहुत अच्छे से सेट कर लूँगी। ये बहुत ही अच्छा कहते हैं पाउडर होता है, आप कॉम्पैक्ट भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। तो मैंने बहुत अच्छे से सब कुछ ब्लेंड कर लिया है और अपने makeup को स्मूथ और सेट कर लिया है। अब इसके बाद गाइज आता है makeup का सबसे खूबसूरत पार्ट जो कि है eye makeup. यहाँ पे मैंने makeup रिवोल्यूशन का पैलेट लिया है और वेट एंड वाइल्ड का ब्रश लिया है। पीची कलर मैंने क्या कहते हैं इस लिया है यहाँ पे। ये बहुत ही खूबसूरत पैलेट है गाइज। नायका पे अभी डिस्काउंट चल रहा है तो आप वहाँ से भी बाय कर सकते हैं और बाय लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है तो आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद मैं उसी कलर का डार्कर शेड ले रही हूँ और अपने आँखों पे सीख बनाते हुए बहुत अच्छे से डेप्थ क्रिएट कर रही हूँ। गाइस इससे होता ये है कि आपका जो कहते हैं आई शेडो होता है वहाँ पे आपकी क्रीज लाइन डिफाइन हो जाती है तो वो बहुत ही अच्छा लगता है। और उसके बाद मैं यहाँ पे एक और कलर भी यूज़ करूँगी तो वो बहुत ही खूबसूरत लगेगा। गाइज़ आप याद रखिए कि जब भी आप eye makeup करें तो एक चीज़ याद रखिएगा, अगर आपका eye makeup में ब्लेंडिंग नहीं हुआ अच्छे से तो आपका eye makeup बहुत गंदा दिखेगा। वो ऐसा लगेगा कि आपने अपने आँखों पे प्रोडक्ट बस रख लिया है। सो उसके बाद कहते हैं अच्छे से ब्लेंडिंग कर लीजिएगा। अब यहाँ पे मैं गोल्डन सिमरी कलर ले रही हूँ क्योंकि मेरी साड़ी में गोल्डन सिमरी कलर है। इसको मैं यहाँ पे हाथ से अप्लाई कर रही हूँ। ये आपका थ्री शेड का आई शेडो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया है, बहुत ही खूबसूरत। आप याद रखिएगा बीच से आपको आउटर कॉर्नर तक ले जाना है इस शेड को। इस यही कहते हैं इस शेड की या इस आई शेडो के जो भी लुक मैंने क्रिएट किया है उसकी खूबसूरती यही है, आपको बीच से कॉर्नर पे ले जाना है, आउटर कॉर्नर पे। सो गाइज उसके बाद मैं एक शिमरी सा शेड लेके अपनी आंखों पे कहते हैं ब्रो बो ब्रो आईब्रो के नीचे और अपनी कहते हैं आंखों के इनर कॉर्नर पे लगाऊंगी। इससे आपकी आंखें बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेश दिखती हैं। उसके बाद मैं क्योंकि काजल पर्सन नहीं हूँ बट मैं यहाँ पे काजल तो लगाऊंगी, उसी कहते हैं डार्कर शेड से मैं अपनी आंखों के नीचे एक शेडो भी क्रिएट करूँगी। इससे लुक बहुत अच्छा आता है और आपकी आंखें थोड़ी सी फ्रेश लगती हैं। नेक्स्ट गाइस कहते हैं मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे बहुत ही अच्छा सा हाइलाइटर। ये कलर का I think baked highlighter है, बहुत ही खूबसूरत सा। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ मैक की रूबी व्यू। ये लिपस्टिक मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और अभी नायका पे आपको अवेलेबल मिल जाएगी डिस्काउंटेड प्राइस में भी। यहाँ पे मैंने उसका मिनी वर्जन बाय किया है। मैं यहाँ पे लिपस्टिक बहुत अच्छे से लगा रही हूँ। गाइस अगर आप बहुत अच्छे से लिपस्टिक उससे नहीं लगा पाते हैं तो आप लिपस्टिक ब्रश खरीद लीजिए, उससे बहुत अच्छे से फिनिशिंग आती है। और लिपस्टिक की फिनिशिंग आपके चेहरे पे सबसे ज़्यादा कहते हैं अच्छा वर्क करती है। अगर आपकी लिपस्टिक ख़राब लगी होगी, इधर उधर फैली होगी तो वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। गाइज़ मैं बहुत ज़्यादा कहते हैं ब्लश नहीं यूज़ करती हूँ, मैं बहुत अच्छा से एक पीची ब्लश यूज़ कर रही हूँ। ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। ये भी I think colour बार का ही है। मैं आपको मेंशन कर दूँगी कि मैंने कौन सा कहते हैं यूज़ किया यहाँ पे। उसके बाद मैं यूज़ करने जा रही हूँ नारी का मेन श्रृंगार यानी कि बिंदी। गाइस बिंदी लगाते ही आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा चेंज हो जाता है। यहाँ पे मैंने स्टोन वाली बिंदी लगाई है। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्लेन बिंदी कर दी थी। स्टोन वाली बिंदी का एक अलग ग्रेस जा रहा था और प्लेन बिंदी बहुत ही ज़्यादा कहते हैं चेहरे को बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड या परफॉर्म में दिखा रही थी। सो गाइज़ ये मैंने बिंदी लगा ली है और अब आपसे मैं मिलती हूँ पूरे गेटअप में, मीन्स साड़ी एंड चूड़ी के साथ में। वेट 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 गाइज़ अगर आप लैशेज़ लगाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, बट मैंने यहाँ अपना makeup कंप्लीट किया है मस्कारा लगा के एंड आईलाइनर लगा के। सो गाइज़ अब मैं मिलती हूँ आपसे अपने So guys here is my final look. I hope कि आपको ये makeup लुक अच्छा लगा होगा। अगर आपने वीडियो ज़रा से भी पसंद की है तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आज आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।